नमस्कार, मैं मिलन सिंह आप सभी का स्वागत करती हूं और आज हम पढ़ने वाले हैं छत्तीसगढ़ के क्षेत्रीय राजवंश के बारे में और ये उसका भाग एक है। भाग एक इसलिए क्योंकि काफी सारे राजवंश हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है और एक ही लेक्चर में पढ़ेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं इसके लिए दो तीन लेक्चर्स में आपको ये पढ़ाऊंगी। उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Purvanchal IAS में हम आपको पूरा का पूरा छत्तीसगढ़ राज्य सेवा परीक्षा का जो कोर्स है वो उपलब्ध करा रहे हैं और उसमें छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन भी आपको मिलेगा। करना कुछ नहीं है, आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे, वहां पे लिखना है Purvanchal IAS और इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। छत्तीसगढ़ राज्य सेवा परीक्षा के साथ साथ हम बहुत और भी कोर्सेज वहां पर देते हैं, जैसे कि संघ लोक सेवा आयोग का जो होता है UPSC, उसका कोर्स आपको मिलेगा। उत्तर प्रदेश की राज्य सेवा का आपको कोर्स मिलेगा, मध्य प्रदेश का भी मिलेगा, एनसीईआरटी की जो किताबें होती हैं उसमें अलग अलग विषय पे भी हमारे पास कोर्स मौजूद हैं। इसके अलावा भी आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, जैसे कि विज्ञान प्रौद्योगिकी आपको मिलेगा, अर्थव्यवस्था आपको मिल जाएगी, ठीक है, पॉलिटी आपको मिल जाएगा, सोशल इश्यूज जो सामाजिक मुद्दे हैं वो आपको मिल जाएंगे, एथिक्स मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको बहुत सारे विषय हैं जो आप देख सकते हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं क्षेत्रीय राजवंश की छत्तीसगढ़ में, तो मैंने आपको कहा कि ये एक भाग में नहीं किया जा सकता, इसके लिए हमें एक दो भाग चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इतने सारे हैं जो हमें छत्तीसगढ़ के राजवंश में पढ़ने हैं। तो देखिए, दक्षिण कौशल के राजवंश, तो यहाँ पे बात को समझिए कि छत्तीसगढ़ को प्राचीन समय पे दक्षिण कौशल कहा जाता था। मैंने एक प्राचीन के लिए भी लेक्चर बना रखा है जिसमें कि हमने छत्तीसगढ़ का जो प्राचीन इतिहास है उसके बारे में पढ़ा। ये उसी के आगे का है, लेकिन मैं इसमें क्षेत्रीय राजवंश आपको पढ़ाने वाली हूँ। तो दक्षिण कौशल जब ये कहलाता था तो इस समय पे राजवंश था राष्ट्रीय कुल, शरभपुरी, पांडु, सोमवंश, बान, फणीनाग। वहीं बस्तर का जो क्षेत्र है उस समय पे थे नाल, छिंदक नाग, ककतिया। ये जो पांडु और सोमवंश है ये आगे भी और विभाजित थे, जैसे कि मैकाल के सोमवंश हो गए, दक्षिण कौशल के पांडुवंश हो गए, दक्षिण कौशल के सोमवंश हो गए और Kanker के सोमवंश। तो इन सभी के बारे में हम धीरे धीरे करके पढ़ेंगे। आज जब हम शुरुआत कर रहे हैं तो शुरुआत करते हैं राष्ट्रीय कुल वंश की। ये जो है इसकी राजधानी थी आरंग में, आरंग Raipur में स्थित है और ये राष्ट्रीय कुल की राजधानी हुआ करता था उस प्राचीन समय पे। इनके शासनकाल की बात कर लें तो चौथी से छठी शताब्दी माना जाता है और इनको शीर्षक, इनका जो टाइटल था वो राजयोग है। हमें कहाँ से पता चलता है? हमें दरअसल पता चलता है भीमसेन टू जो थे, द्वितीय, भीमसेन द्वितीय ये जो थे, हमें इनका एक कॉपर का शिलालेख मिला हुआ है आरंग में ही। ये जो इनकी राजधानी थी यहीं पर हमें कॉपर का एक शिलालेख मिला है और उससे हमें इस वंश के बारे में सारी जानकारियां मिलती हैं। ये बाकी जो इनके शासक हैं उनके बारे में हमें बहुत ज्यादा जानकारियां नहीं मिलती हैं, हालांकि उनके नाम जरूर मिलते हैं, लेकिन जो भी कुछ हमें पता चल रहा है वो सिर्फ इस आरंग में जो कॉपर शिलालेख मिला है, ताम्र जो शिलालेख मिला है, वहां से पता चलता है। ये याद रखिएगा कि ये जो वंश था राजश्री तुलकुल वंश, ये इस राज्य का मतलब छत्तीसगढ़ राज्य का प्राचीन काल का पहला राजवंश है, सबसे पहला राजवंश, ठीक है। और आपको याद रखने की जो जरूरत है वो ये इनके राजाओं के नाम है, वो इसलिए क्योंकि कई बार ये राजाओं के नाम पूछे जाते हैं, ये भी पूछा जाता है कि कौन सा राजा किस वंश का है, किस वंश का नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। ये सूरा जो सबसे पहले नाम आप देख रहे हैं उसको इसका संस्थापक माना जाता है और इसीलिए इसका दूसरा नाम शुरा डायनेस्टी भी है या सूरा वंश भी इसे हम कहते हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा। फिर आ जाते हैं शरभपुरी वंश में। ये जो शरभपुरी वंश है ना, इसे अमार्य कुल या अमराज कुल भी कहा जाता है। इसकी राजधानी शरभपुर थी, संबलपुर जो वर्तमान में सारंगढ़ है। उड़ीसा के संबलपुर से इसको मत तो कंफ्यूज होइएगा क्योंकि ये दूसरा है, ये वो संबलपुर नहीं है। दरअसल जो सारंगढ़ छत्तीसगढ़ में मौजूद है ना एक जगह, उसको उस समय पे संबलपुर के नाम पे जाना जाता था और उसे शरभपुर भी कहा जाता था। और जो इसके संस्थापक है वो है शरभराज। कौन है? शरभराज है और उन्हीं पर इसका नाम पड़ा है शरभपुरी वंश, ये याद रखिएगा। ये वैष्णव सेक्ट के अनुयायी थे, मतलब ये लोग विष्णु जी को फॉलो क्या करते थे, वैष्णव सेक्ट के थे। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे कुछ राजधानी बता रखी है, क्यों बताया है? क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है कि एक ही वंश के शासक होते हैं लेकिन वो अपनी राजधानियां जो है बदलते रहते हैं, किसी के समय पे एक होती है, किसी दूसरे के समय पे वो कहीं और उन्हें शिफ्ट कर देते हैं या बदल देते हैं। तो ये जो शरभपुरी थे इनमें भी ये हुआ, जब शरभराज ने संस्थापन किया इस चीज का तो शरभपुर को राजधानी बनाया, पर बाद में प्रसन्न मित्र जब आए तो उन्होंने मल्हार को राजधानी बना दिया और उसके बाद जब प्रवर राज पहले आए उन्होंने सिरपुर को अपनी राजधानी बना दिया। तो कुल मिलाकर ये जो तीन जगह है ये तीनों ही जगह शरभपुरी की राजधानी कहलाती है, तो ये आप याद रखेंगे। अब देखिए हम इनके महत्वपूर्ण राजाओं के बारे में पढ़ते हैं और उनके समय में हुआ क्या क्या था, अगर हम ये जानने समझने की कोशिश करें तो ये जो शरभ राज है ना, मैंने जब आपको पिछले लेक्चर में हम प्राचीन इतिहास जानने की कोशिश कर रहे थे छत्तीसगढ़ के बारे में, और जब मैंने आपको गुप्ता वंश के बारे में बताया था तो बताया था कि उसमें जो एक राजा थे भानुगुप्त, भानुगुप्त का एक एरंड शिलालेख है, ठीक है, गुप्ता राजा भानुगुप्त का एक एरंड शिलालेख है जिसमें बताया गया है कि शरभपुरिया जो राजवंश है इसको शरभ राज ने स्थापित किया था 510 ईस्वी में। तो हमें ये जानकारी कहाँ से मिलती है? भानुगुप्त के एरंड शिलालेख से। हमारा स्रोत यही है। प्रसन्न मित्र की अगर हम बात कर लें तो इन्होंने एक नया शहर बसाया, एक नया शहर बनाया, बसाया, आप जो भी चाहे बोल सकते हैं, निर्माण किया। कहां पर किया? निदिला एक नदा, नदी हुआ करती थी उस समय पे, उसके तट पर इन्होंने शहर बसाया जिसका नाम रखा प्रसन्नपुर।
ठीक है, ये प्राचीन के समय की बात कर रही हूँ। अब लोग मानते हैं कि इस काल में वो जो निदिला नदी थी वो दरअसल अभी वर्तमान की लीलगर नदी है और जो शहर हुआ करता था जो उन्होंने बसाया प्रसन्नपुर, वो वर्तमान का क्या है? मल्हार, यानी कि Bilaspur में जो मल्हार है वही वो प्रसन्नपुर है जिसको बसाया प्रसन्न मत्र ने। तो ये आपको याद रखने की जरूरत है। इन्होंने कुछ सोने के सिक्के भी जारी किए थे जिसमें क्या बना हुआ था? गरुड़ बना था, चक्र था, शंख था। तो आपसे पूछा जाता है अगर कि किस वंश के राजाओं में आपको सिक्कों में आपको गरुड़, चक्र, शंख देखने को मिलता है, तो आपका जवाब होना चाहिए शरभपुरी राजाओं या शरभपुरी वंश में हमें ये देखने को मिलता है। ये जो है इनकी विशेषताओं में आता है, ठीक है। उसके बाद प्रसन्न मत्र के बाद उनके पुत्र जो कि हैं जयराज, वो आए। ये जो जयराज है ना, इन्होंने Durg शहर का निर्माण कराया और इसीलिए इनको दुर्गराज भी कहते हैं। Durg जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट या कहना चाहिए प्रसिद्ध शहर जो यहाँ का है छत्तीसगढ़ का, उसका निर्माण जयराज ने कराया। तो इनके पिता ने मल्हार का निर्माण कराया और इन्होंने Durg का। इनका एक और नाम भी था मनमत, और इन्होंने भी सिक्के जारी किए थे, लेकिन इसमें खास ये था कि इनके सिक्कों में गज लक्ष्मी का जो चित्र है वो अंकित था, ठीक है, गज लक्ष्मी का चित्र अंकित था। फिर आए प्रवर राज, इन्होंने क्या किया, इन्होंने राजधानी बदल के कर दी सिरपुर। तो इस तरह से तीन राजधानी हो गई। इनके समय पे शरभपुर थी, प्रसन्न मत्र आए, उन्होंने मल्हार या प्रसन्नपुर को राजधानी बना दिया। उसके बाद ये जो प्रवर राज पहले आए, इन्होंने सिरपुर को राजधानी बना दिया। उसके बाद सुदेव राज आए और कहा जाता है कि इंद्रपाल जो है सुदेव राज के सामंत थे। हम, हम इंद्रपाल की बात क्यों कर रहे हैं, कौन है ये, क्या थे जो हमें इनके बारे में जानना है। तो बात ऐसी है कि सुदेव राज के बाद जब प्रवर राज द्वितीय आए तो इनको इन इंद्रबल साहब ने हरा दिया, मार डाला, हरा दिया और क्या किया, पांडु वंश की नींव रखी और यहाँ से शुरुआत हुई पांडु वंश की, पांडु डायनेस्टी की। तो ये जो प्रवर राज द्वितीय थे ये शरभपुरिया के अंतिम राजा थे, ठीक है। यहाँ पर और भी चीज समझने की जो आपको कोशिश करनी है कि ये जो शरभपुरिया तांबे का एक शिलालेख हमको मिलता है, वहां पर हमें तारीख तो मिलती है, समय भी मिलता है, बहुत सारी चीजें मिलती है, लेकिन उसमें कोई चित्र अंकित नहीं है। देखिए आपने देखा कि इनके सिक्के वगैरह में बहुत सारे हमें चित्र मिलते हैं, लेकिन हमें शरभपुरिया लोगों का एक तांबे का शिलालेख मिला है, वहां पे कोई भी चित्र नहीं मिलता। तो अब हम आ जाते हैं सिरपुर के पांडु वंश में। जैसे कि हमने देखा कि इंद्रबल ने जो प्रवरराज द्वितीय थे, जो कि शरभपुरी के राजा थे, उनको मार डाला और उसके बाद पांडु वंश की स्थापना की। तो ये इस तरह से इसके संस्थापक हो गए, ठीक है, वास्तविक संस्थापक। लेकिन एक कलिंजार जो एक जगह उड़ीसा में है, वहां पे हमें एक शिलालेख मिलता है और उसमें बताया गया है कि उदयन जो कि इंद्रबल के पिता थे, वो पांडु वंश के पहले व्यक्ति माने जाते हैं। तो पहले व्यक्ति कौन थे पांडु वंश के? वो थे उदयन, जो कि इंद्रबल के पिता थे।
लेकिन इनके जो पुत्र इंद्रबल है, उन्हें वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने हराया शरभपुरी के जो राजा थे और उसके बाद ये पांडुवंश को स्थापित किया। अब अगर हम इनके महत्वपूर्ण राजाओं के बारे में बात करें तो सबसे पहला नाम बेशक इंद्रबल का आता है, जिन्होंने स्थापना की इस वंश की। तो देखिए, इन्होंने एक शहर बसाया इंद्रपुर। उस समय पे उसका नाम प्राचीन काल में इंद्रपुर हुआ करता था और बाद में यानी कि अभी वर्तमान में उसका नाम खरौद है। खरौद JanjgirChampa में एक जगह है, जिसे माना जाता है कि उस समय इंद्रपुर कहा जाता था। ये जो इंद्रबल थे, इनके चार पुत्र थे, ननराज प्रथम, सूर्य, ईशदेव और भयबल। इनके बाद ननराज प्रथम ने गद्दी संभाली, उत्तराधिकारी बने और इन्होंने बाकी अपने जो तीन भाई हैं उनको मंडलाधिपति के रूप में स्थापित कर दिया। अब इन्हीं के समय पे, मतलब ननराज प्रथम के समय पे खरौद में एक मंदिर बना, लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर, और इसे किसने बनवाया? इसे ये इष्टदेव ने बनवाया, इनके भाई ने, ठीक है, जो उस दौरान मंडलाधिपति थे। इसके बाद आए इनके पुत्र महाशिव तिवरदेव, यानी ननराज प्रथम के जो पुत्र थे उन्होंने गद्दी संभाली, उत्तराधिकारी बने। अब इसमें जानने की बात यह है कि जो हमें तांबे का शिलालेख मिला है ना, उसमें इनका नाम महाशिव तिवरदेव लिखा हुआ है, लेकिन जो सिक्के मिले हैं उसमें सिर्फ तिवरदेव लिखा है। ये मैं आपको अलग से इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये पूछा भी गया है कि शिलालेख में इनका नाम किस तरह से अंकित है। कल को पूछ दिया जाएगा सिक्के में किस तरह से अंकित है, तो आपको जानना जरूरी है। ये लोग वैष्णव पंथ के अनुयायी थे, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया है। उसके बाद आए ननदेव द्वितीय या नन द्वितीय भी उन्हें कहते हैं। यहाँ पर इनके बारे में हमें एक ताम्रपत्र मिला है, कहाँ से? अदबहार से। उसमें इनका जो नाम है वो किस तरह से लिखा गया है? कौशल मंडल आधिपति, मतलब कि इन्हें एक शीर्षक दिया गया था कौशल मंडल आधिपति। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि कौशल मंडल आधिपति किसका शीर्षक था, तो आप ननदेव द्वितीय लिखेंगे। क्योंकि इन्हें कोई दिक्कत नहीं थी, मतलब कि कोई ऐतराज नहीं था, इसीलिए इनके बाद इनके चाचा चंद्रगुप्त को गद्दी पर बिठाया गया और राजा बनाया गया। ये जो चंद्रगुप्त है ये महा महाशिव जो थे उनके पुत्र हैं, ठीक है। अब देखिए इनका उल्लेख कहाँ से मिलता है? सिरपुर में एक लक्ष्मणेश्वर मंदिर है और उसमें एक शिलालेख था जिसमें कि उल्लेख मिलता है चंद्रगुप्त का। ये आप ध्यान रखिएगा कि ये वो गुप्ता वंश के चंद्रगुप्त नहीं है, चंद्रगुप्त और भी हैं दूसरे वंशों में, पर ये उस वंश के चंद्रगुप्त नहीं है, ये दूसरे सिर्फ पांडु वंश के चंद्रगुप्त है। उसके बाद हर्षगुप्त आते हैं और इनका विवाह मखौरी राजवंश की राजकुमारी वस्त्रा से हुआ था, ठीक है। तो ये आपको जानने की जरूरत है।
पांडु वंश जो है सिरपुर का, उसके बहुत ही महत्वपूर्ण बोलना चाहिए राजा है महाशिवगुप्त बाल अर्जुन। इनके बारे में जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण है और इनसे सवाल बहुत बार पूछे जा चुके हैं। इनके शासनकाल को ना छत्तीसगढ़ का स्वर्णकाल कहा जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि फिर ये कितने महत्वपूर्ण है। इनको बचपन से ही तीरंदाजी का बहुत शौक था और ये बहुत ही निपुण थे उस तीरंदाजी में, और इसीलिए इन्हें नाम दिया गया बाल अर्जुन, क्योंकि ये इनकी जो तीरंदाजी थी बिल्कुल महाभारत के अर्जुन की तरह थी और इनको ये नाम मिला बाल अर्जुन, ठीक है। और उनकी जो आ, शाही जो कहते हैं कि मुद्रा है उसमें नंदी का जो चित्र है वो उकेरा हुआ था, या कहना चाहिए कि बना हुआ था, और उन्होंने खुद को परमेश्वर कहा था, खुद को परमेश्वर का शीर्षक दिया था। इनके समय पे एक शाही कवि थे जिनका नाम ईशान था, शाही कवि, ये याद रखिएगा। इनकी जो माता थी वस्त्रा, जिससे हर्षगुप्त ने शादी करी, उन्होंने हर्षगुप्त की याद में ये लक्ष्मण मंदिर बनवाना शुरू किया। कहाँ पे? सिरपुर में बनवाना शुरू किया। मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसको पूरी तरह से बनवाया महाशिव बाला अर्जुन ने। इनकी कला की अगर हम बात कर ले, कला संस्कृति की जब हम बात करेंगे, तो इस मंदिर का निर्माण शुरू तो वस्त्र देवी ने करवाया, इनकी माता ने, लेकिन वो खत्म हुआ बालशिव अर्जुन के द्वारा। खुदाई के दौरान दौरान हमें सिरपुर से 27 ताम्रपत्र मिले हैं जो कि महाशिव गुप्त बाल अर्जुन के बारे में बताते हैं। और इसकी खुदाई किसने करवाई ये ध्यान रखिएगा, डॉक्टर विष्णु सिंह ठाकुर। हमें ना खुदाई के दौरान, मतलब जब इतिहासकार खुदाई कर रहे थे जानकारी पाने के लिए, तो हमें खुदाई के दौरान महाशिव गुप्त के 27 ताम्रपत्र मिले हैं सिरपुर से, ठीक है। सबसे पहले जिनका अध्ययन डॉक्टर विष्णु सिंह ठाकुर और रमेंद्र नाथ मिश्र ने किया, इनका नाम आपको याद रखने की जरूरत है जो कि पूछा जाता है। इस समय पे सिरपुर जो है बौद्ध संप्रदाय का केंद्र हुआ करता था। मैं जब आपको प्राचीन इतिहास पढ़ा रही थी तो मैंने बताया भी था कि छह सौ उनचालीसवीं जो ईस्वी थी उस समय ये चीनी यात्री हुएन सैंग थे, वो हमारे यहाँ पर आए थे, ठीक है। और तकरीबन छठी शताब्दी में ही खुद भगवान बुद्ध भी यहाँ पर आए थे सिरपुर में, ठीक है। और हुएन सॉन्ग ने जो उनकी किताब लिखी उन्होंने, उसमें सीयू की जो उनकी किताब थी, उन्होंने छत्तीसगढ़ को क्या कहा, किया एस्लो नाम से उन्होंने छत्तीसगढ़ के बारे में बताया है, ऐसा माना जाता है। अब ये समझ लीजिए कि जब बाल महाशिव गुप्त बाल अर्जुन थे तो इनके कुछ समकालीन राजा भी थे जो जानना में जरूरी है। उनमें से एक थे हर्षवर्धन, जो कि उत्तर भारत में उस समय राज कर रहे थे।
दक्षिण भारत में चालुक्य राजा थे पुलाकेशिन द्वितीय और पल्लव राजा थे नरसिंह वर्मन प्रथम। तो ये आपको याद रखना है। ये कहा जाता है जो पुलाकेशिन राजा थे पुलाकेशिन प्रथम, उनकी एक कृति है रवकृत द्वारा लिखी हुई अहोल कमेंडेशन के नाम से जानी जाती है। उसमें कहा गया है कि इन्होंने पुलकेशिन पहले का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया था। मतलब कि कहा जाता है कि बाल बाल अर्जुन जो थे, महाशिवगुप्त बाल अर्जुन, इन्होंने पुलकेशिन वन का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया था। ऐसा हमें अहोल कमेंडेशन जो है रविकृति का उससे पता चलता है। और उसमें जो ये जो अभिलेख है या कमेंडेशन है जो भी आप बोल लें, उसमें महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के भाई धन केसरी और पुत्र शिवनंदी के बारे में भी उल्लेख हमें मिलता है। महाशिवगुप्त के बाद के जो राजा थे या शासक थे कहना चाहिए, वो काफी कमजोर थे और धीरे धीरे जो है ये राजवंश कमजोर पड़ता गया और अंत की ओर चला गया। तो इस तरह से जो सिरपुर का पांडु वंश है ये बिल्कुल समाप्त हो गया। इनके वास्तुकला की अगर हम बात कर लें तो मैंने आपको बताया ये जो लक्ष्मण मंदिर है सिरपुर में, इसका निर्माण जो इनकी माता थी वस्तु देवी, उन्होंने शुरू किया था, लेकिन खत्म किया है महाशिवगुप्त बाला अर्जुन ने। और पांडु के समय ही लक्ष्मणेश्वर मंदिर बना। मैंने आपको शुरुआत में बताया ईशा देव ने बनाया था इसको, जो कि इंद्रबल के पुत्र थे, एक पुत्र थे ननराज पहले जब गद्दी पर थे उनके समय पे ये बना। भगवान शिव का मंदिर भी बना हुआ है। तो ये जो है ये पांडु की वास्तुकला या कह सकते हैं आर्किटेक्चर में आता है। देखिए ये जो सोमवंश था ये और भी जगह था सिरपुर के अलावा, तो हमें इन जगहों के बारे में भी थोड़ा थोड़ा जानना जरूरी है। वैसे बहुत ज्यादा जानकारी हर जगह के बारे में नहीं है, हम मैकाल क्षेत्र की बात कर लेते हैं। तो जो मैकाल का क्षेत्र है ना, वो कवर्धा Rajnandgaon की तरफ पड़ता है। हम कहें तो जो छत्तीसगढ़ राज्य है उसके पश्चिमी भाग तरफ पड़ता है। और ये इस समय पे इनकी राजधानी जो थी, यहाँ के जो सोम थे उनकी राजधानी क्या थी, अमरकंटक थी। और इनके शासक थे जैसे कि जयबल हो गए, वत्सल, नागबल, भरतबल, सूरबल, ये सब इनके शासक हुआ करते थे। और हमें क्या मिला है, हमारे पास ये जो सूरबल थे इनके एक शासक, उनकी जानकारी हमें मिलती है। मल्हार में एक कॉपर का शिलालेख है, ताम्र का शिलालेख हमें मिला है, तो वहां से हमें इनके बारे में पता चलता है। तो ये तो हो गए मैकाल क्षेत्र के सोमवंश। उसी तरह से ओडिशा में भी सोमवंश था, तो उनका जो शीर्षक था वो था त्रिकलिंगाधिपति। ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है, अक्सर राजाओं का शीर्षक जो है पूछ लिया जाता है। तो जो ओडिशा के जो सोमवंश थे उन लोगों ने शीर्षक क्या लिया था, त्रिकलिंगाधिपति या फिर कौशलेंद्र भी। वहां के जो संस्थापक थे वो शिवगुप्त थे। याद रखिएगा ये महाशिवगुप्त बाला अर्जुन नहीं है, वो पांडु सिरपुर के वंश के थे। यहाँ पे भी शासक थे सिंधु और महाशिवगुप्त चतुर्थ। ये जो महाशिवगुप्त चतुर्थ हैं ये दूसरे हैं, महाशिवगुप्त बाला अर्जुन दूसरे हैं, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होइएगा।
इनकी शाही मुद्रा पे गजलक्ष्मी अंकित थी, ठीक है। इसी तरह से Kanker में भी सोमवंश था, मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था, और इसके जो संस्थापक हैं वो थे सिंहराज, ठीक है। इनके संस्थापक थे सिंहराज और इसी तरह से और भी शासक थे बोपदेव, कर्णराज, सोमदेव। कर्णराज जो थे, ये जो कर्णराज है, इनके बारे में हमें सिहावा से ताम्रपत्र मिलता है। सिहावा जो है वो Dhamtari जिले में मौजूद है और वहां से हमें एक ताम्रपत्र मिला है जो इनके बारे में बताता है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे एक टेबल बना के आपको दिखाया है कि शीर्षक जो पांडु के जो राजा थे उन्होंने लिया है, चाहे वो सिरपुर के पांडु हो कि चाहे Kanker के हो या फिर चाहे उड़ीसा के हो। तो त्रिकलिंगाधिपति मैंने आपको बताया, जो उड़ीसा का जो सोमवंश था उसमें से महाशिव गुप्त चतुर्थ जो थे उन्होंने अपने आप को त्रिकलिंगापति अधिपति का शीर्षक दिया था। इसी तरह से जो तिवरदेव थे, हमने अभी देखे सिरपुर के जो पांडु थे तिवरदेव, इन्होंने अपने आप को सकल कौशलाधिपति का शीर्षक दिया था। इसी तरह से परम महेश्वर जो है, पैरा महेश्वर या परम महेश्वर महाशिव गुप्त बाला अर्जुन अपने आप को कहते थे। मैंने आपको पिछली महाशिव अर्जुन की जो स्लाइड थी उसमें भी बताया था कि ये अपने आप को परमेश्वर कहते थे, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखने की जरूरत है। अब हम आ जाते हैं नाल वंश में। पांडु वंश था उतना जो अलग अलग पांडु थे। अब आते हैं नाल वंश में। ये जो नाल वंश है ना, ये बस्तर में था। अगर आप पहली स्लाइड आपको याद होगी जहां पर मैंने आपको बताया है, कुछ थे कहाँ, दक्षिण कौशल में, और जो कुछ थे वो बस्तर में। बस्तर में कौन से हैं आपके, नाल थे, ककतिया है, और जो छिंदक नाग जो वंश है ये आपको मिलेंगे बस्तर में, ठीक है। और ये नाल भी बस्तर की ही एक वंश है। इसके जो संस्थापक थे वो थे शिशुक। इनकी प्रारंभिक राजधानी कोरापुट थी। ये ओडिशा का कोरापुट नहीं है, बस्तर में एक जगह है कोरापुट, वो रही है इनकी राजधानी, तो वो आप ध्यान में रखिए। देखिए, हरिसेन की प्रयाग प्रशस्ति, इसके बारे में आपको पहले भी बहुत बता चुकी हूँ, पिछले वाले बार में भी मैंने आपको बताया था कि इससे हमें पता चलता है कि जो समुद्रगुप्त थे, गुप्ता के जो शासक थे समुद्रगुप्त, इन्होंने अपना जब ये दक्षिण विजय अभियान में निकले थे तो इन्होंने नाल के राजा व्याघराज को हराया था, व्याघराज को, और साथ ही इन्होंने वकाटका जो वंश है उसके एक राजा महेंद्र सेन थे, उनको हराया था। वकाटका मैंने आपको पिछले लेसन में पढ़ाया था। तो ये हमें यहाँ से जानकारी नाल वंश के बारे में थोड़ी सी मिलती है। और अभिलेखों के आधार पर हम ये कहते हैं कि जो वराहराज थे वो वास्तविक संस्थापक थे इस नाल वंश के, ठीक है। अब वैसे तो संस्थापक शिशुक माने जाते हैं, लेकिन जो वास्तविक संस्थापक हैं, कह लीजिए जो रियल फाउंडर माने जाते हैं, वो कौन है? वो है आपके वराहराज। देखिए, हमें कुछ ताम्र अभिलेख मिले हैं, कुछ लगभग पांच ताम्र अभिलेख हमें अलग अलग जगह से मिले हैं जो कि हमें नाल वंश के बारे में क्या करते हैं, बताते हैं। जैसे कि एक रिद्धिपुर अभिलेख जो हमें मिला है Kondagaon में, वो हमें भवदत्त वर्मन के बारे में बताता है, जो कि एक शासक थे नाल वंश के। इसी तरह से अर्थपति भटरक भी एक शासक है और उनका केसर बेड़ा का एक अभिलेख हमें मिलता है।
स्कंद वर्मन का जो अभिलेख है वो पोड़ागढ़ उड़ीसा से मिलता है। विलास तुंग का राजिम रिकॉर्ड हमें मिलता है जो कि छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास के बारे में काफी कुछ बताता है। पंड्या पत्थर ताम्रपत्र शिलालेख हमें भीमसेन द्वितीय का मिलता है। तो इस तरह से ये जो पांच यहाँ पर आप देख रहे हैं शिलालेख, ये हमें स्रोत है हमारे लिए नाल वंश के बारे में जानने के लिए। देखिए इनके बारे में हमें और भी जानकारियां कहाँ कहाँ से मिलती है, तो समुद्रगुप्त की जो प्रयाग प्रशस्ति थी उससे भी मिलती है। चालुक्य के जो राजा पुलाकेशिन है उनका जो अहोल प्रशंसा है, अहोल कमेंडेशन भी जिसे हम कहते हैं, वहां से हमें इनके बारे में जानकारी मिलती है। और वहीं पल्लव वंश के जो नंदन वर, नंदिनी वर्मा थे उनके उदयंदी ग्राम ताम्रपत्र से हमें ये जानकारियां मिलती है। तो नाल जो वंश है उनके बारे में ये जानकारियां हमें उन ताम्र शिलालेखों के अलावा यहाँ से भी मिलती है। वहीं राजा वराहराज जो है, जिन्हें कि हम वास्तविक संस्थापक कहते हैं, उनके उनतीस सोने के सिक्के हमें अदेंगा से मिले हैं। अडेंगा जो है ना एक जगह है Kondagaon में, तो उनतीस सोने के सिक्के मिले तो हमें पता चलता है कि ये जो शासन था, नाल समय का जो वंश था, कितना समृद्ध रहा होगा। ठीक है, तो इस हिसाब से हम मान के चलते हैं कि ये ये जो वंश था ये काफी समृद्ध था अर्थव्यवस्था के हिसाब से। और इसमें ये तकरीबन तीन राजा थे जिन्होंने सोने के सिक्के जो है जारी किए। एक तो थे वराहराज जिनके ये उनतीस सिक्के हमें मिले ही हैं, दूसरे हैं अर्थपति भटरक और तीसरे हैं भावदत्त वर्मन। तो ये नाम मैंने अलग से यहाँ पे लिख लिए हैं ताकि आप इसे याद कर लें। हम आगे जब इनके राजाओं की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इनका टेबल बना रखा है। यही आपको जानने की जरूरत वंशों में यही है कि उनके राजा कौन थे और उनके समय पे हुआ क्या क्या। जैसे कि बता चुकी हूं मैं आपको कि शिशुक जो है वो संस्थापक थे इस वंश के। व्याघराज को समुद्रगुप्त ने हराया था, जिसका हमें लेख यहाँ पे प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है। जब वीरवराज थे इन्होंने थोड़ा प्रशासन आगे किया, कुछ खास नहीं किया है, लेकिन वराहराज को हम वास्तविक संस्थापक कहते हैं जिनके सिक्के हमें अडंगा से मिले हैं। Kondagaon में जो एक जगह है अडंगा। भवदत्त वर्मन की बात कर लेते हैं तो रिद्धिपुर का जो शिलालेख हमें मिला है, जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में यहाँ पर बताया था कि हमें रिद्धिपुर का एक शिलालेख मिला है, तो इससे हमें पता चलता है कि ये जो भवदत्त वर्मन थे इन्होंने महेंद्र सेन को क्या किया था, हराया था, नरेंद्र सेन को हराया था, जो कि एक वकाटका राज, राजा थे और उनकी जो राजधानी थी नंदीवर्धन उसको जो है नष्ट कर दिया था। उसके बाद स्कंद वर्मन आए, इन्होंने पिथौरागढ़ में एक विष्णु मंदिर का निर्माण किया है। स्तंभ राज की हम बात कर लें तो इनका एक कुलिया शिलालेख हमको मिलता है जिसमें ये बताया जाता है कि इनके समय पे वेंगी के चालुक्य शासक ने यहाँ पर हमला किया था, कीर्तिवर ने हमला किया था स्तंभराज के समय पे। ठीक है, समकालीन थे तो ये हमले वगैरह होते रहते थे। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि नाल वंश जो है वकाटका वंश और गुप्ता वंश का समकालीन वंश था।
पृथ्वीराज की बात कर ले तो ये शिव के विरूपाक्ष रूप के उपासक थे, ठीक है। विलासतुंग थोड़े से जरूरी आ जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमें एक राजिम शिलालेख मिलता है जो कि विलासतुंग का है, और ये जो राजिम का शिलालेख है उससे हमें छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास के बारे में काफी कुछ जानने को मिलता है, क्योंकि प्राचीन में हमारे पास शिलालेख ही होते हैं जिनसे हम काफी चीजों को समझ पाते हैं, ठीक है। विलासतुंग ने ही राजीव लोचन जो मंदिर है हमारा राजिम का, जो बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है, बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है, इसका निर्माण किया था। बाद में कलचुरी के जो राजा थे पृथ्वीदेव द्वितीय, उनके एक सेनापति ने इसको फिर से इसका जीर्णोद्धार कराया था, लेकिन निर्माण किसने किया था? विलासतुंग ने किया था, जो कि नाल वंश के थे। ये भगवान विष्णु के अनुयायी थे। और जो अंतिम शासक थे वो है नरेंद्र थबल, ये अंतिम थे, ये आपको ध्यान में रखना होगा। तो ये जो था ये पहला भाग था हमारा। आपको फिर से बता दूं कि हम Purvanchal IAS में आपको पूरा का पूरा जो छत्तीसगढ़ राज्य सेवा का जो कोर्स है वो उपलब्ध करा रहे हैं। आप बिल्कुल जाके देखिए, घर बैठे लाभ लीजिए। और मैं फिर से एक बार आपके साथ आऊंगी दूसरा भाग लेकर, जहां पे जो बाकी बचे हुए वंश है जैसे कि फनी नाग हो गया, छिंदक नाग हो गया, इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगी। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।